omshanti. बारह मार्च के श्रोतान में आप सबका स्वागत है। परमात्मा के साथ रहते सहते रहते उनके समान बनने का हमारे अंदर एक मौका मिले और हम आकर्षण मूर्त बने और उनका प्रभाव हमारे साथ रहे। तो परमात्मा इसलिए कहते हैं कि बाप के साथ रहते रहते उनके समान बनने वाले सर्व आकर्षणों के प्रभाव से मुक्त भवा। जितने भी हमें दुनिया के आकर्षण हैं वो हमें खींचे ना, लेकिन परमात्मा का आकर्षण खींचे और हम भी आकर्षण मूर्त बने। तो जहाँ बाप की याद है, अर्थात बाप का साथ है, वहाँ बॉडी कॉन्शियस की उत्पत्ति हो नहीं सकती। मतलब कि वहाँ पर फ़िज़िकल चीज़ें, फ़िज़िकल चेंजेस दुनिया में, चाहे शरीर के हों चाहे धन दौलत के हों, वो चीज़ें हमें तंग नहीं कर सकती। बाप के साथ वह पास रहने वाले दुनिया के विकारी वाइब्रेशन अथवा आकर्षण के प्रभाव से दूर हो जाते हैं। उन्हें कोई चीज़ अट्रैक्ट नहीं करती, उन्हें दुनियावी चीज़ों में इतना मन नहीं लगता, उन्हें परमात्मा में ज़्यादा मन लगता है और कोई भी चीज़ उनको खींच नहीं सकती। ये जैसे जैसे हमारा परमात्मा से प्यार बढ़ेगा, ये लेवल हमारा बढ़ता जाएगा। ऐसे साथ रहने वाले साथ रहते रहते बाप समान बन जाते हैं। जैसे बाप ऊंचे ते ऊंचा है, ऐसे बच्चे, बच्चों की स्थिति भी ऊंची बन जाती है। परमात्मा से कनेक्शन रहने से नीचे की कोई भी बातें उन पर अपना प्रभाव डाल नहीं सकती, क्योंकि परमात्मा से जुड़ने से हमारी सिक्स सेंस या छठी इंद्रिय वो ज़्यादा स्ट्रांग बन जाती है और हम चीज़ों को, इंसान को, सिचुएशंस को अच्छी तरीके से भाप लेते हैं, पहचान लेते हैं और जो हम संकल्प करते हैं वो सिद्ध होने शुरू आते हैं, फटाफट होने शुरू आते हैं। तो हमें फिज़िकल वर्ल्ड में इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती, क्योंकि संकल्प करते हैं और चीज़ें होनी शुरू आती हैं। लेकिन अगर परमात्मा से कनेक्शन नहीं है तो फिर दुनियावी चीज़ें खींचती हैं, प्रभाव खींचते हैं, क्योंकि मेहनत करनी पड़ती है। मेहनत मतलब सिर्फ संकल्पों की नहीं, फिज़िकल मेहनत, हार्ड वर्क। तो ये सब कुछ समझने के लिए कि कैसे ये इम्बैलेंस हमारे जीवन में आया हुआ है और हम इतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं, जबकि मेहनत से मुक्त हो सकते हैं अपनी छठी इंद्री को या सिक्स सेंस को पावरफुल बना करके meditation के द्वारा परमात्मा से कनेक्ट होकर के। इसको समझने के लिए आप brahmakumaris सेंटर जाएँ। omshanti.